गईस जो OnePlus की R सीरीज है ये इंडिया में बहुत जादा फेमस है and बहुत जादा value for money proposition लेकर आती है like last year OnePlus 11 R को बहुत जादा praise किया मैंने खुदने personally user अब बहुत ही बढ़िया phone था and इस साल इसका जो OnePlus 12 R है ये phone कैसा है ये आज मैं आपको बताने वाला हूँ मैंने काफी अच्छे से इसको यूज कर रहा है सारा experience आपके साथ में शायर करता हूँ and this is the full review of this OnePlus 12 R so let's begin तो सबसे पहले बतातू 6 February को ये phone को मैंने बाई करा है लग लग 45 दिन तो ICA होगा and तब थोड़ा बहुत टेस्टिंग मैंने करी है काफी ऐसा on and off चला है and 14th March कोश के अंदर मैंने अपना SIM card डाला है तब से इसको मैं as a primary device बना कर यूज कर रहा हूँ and मैं आपको बताता हूँ experience कैसा रहा लेकिन वो तो conclusion में है start करते हैं अपना review build quality and design से यहाँ पर इन लोग में बहुत दगड़ा काम करा है last year का comparison में पूरा plastic body था last year इस बार इन लोग ने aluminium की body दे दिया जैसे आप देख रहे हो and भाई इसकी जो finishing करी है मतलब भाई लगता है कोई premium phone बना है लोग ने ऐसा feel देता है यह finishing बहुत अच्छी है और जो यह aluminium भाई इसका feel महेंगा है it feels like a expensive device तो यह चीज में को बढ़िया लगा भाई and जो इसकी build quality है वो भी superb है भाई मेरे को कहीं से कमजोर नहीं हाला के इस camera IP64 का rating आता है which is little bit disappointing भाई आभी 30,000 के phone में 67 आ रहा है तो यहाँ पर भी 67 तो होना ही चाहता है 68 नहीं तो कम से कम 8.8 mm के thickness है 207 ग्राम का weight है weight थोड़ा सा heavy है लेकिन वो premium और hefty type का heavy weight है तो मेरे को ऐसा कोई जादा problem नहीं है मेरे को अच्छा और premium लगा phone बाकी Gorilla Glass Victus 2 का protection आता है which is incredible भाई ये price range में ये Victus 2 देखना बहुत अच्छी बात है back का जो glass है इसका कौन सा protection है इसका मेरे को कोई idea नहीं है and look की बात करूँ तो इन लोग ने भी भाई वही same Samsung, Apple वाली strategy अपनाना start करा है कि same type का design देंगे एक distinct identity बनाएंगे जैसे आप यहाँ पर देख रहे हो ये phone का जो look है भाई ये काफी ज़्यादा हद तक OnePlus 12 जो है और जो 11 था, 11R था उसके जैसा ही look है जादा कोई फर्क नहीं है बाकि look अच्छा लगता है मेरे को जादा कोई problem नहीं है ऐसा भी नहीं है कि भाई मेरा दिल धगदक होने लगता है उसको देखके लेकिन ऐसा भी नहीं है कि मेरा दिल दुख जाता है it's good, कोई problem नहीं है अच्छा लगा मेरे को design पर कोई स्मामल में कोई दिख करते है बाकि front side में आपको ये curve 120 Hz की AMOLED display देखने को मिल जाती है और भाई ये एक चुमिश्वरी display है 1.5 के resolution है पहली बात तो दूसरी बात 6.78 इंच की है और LTPO 4 है उसके बाद में 1600 nits की high brightness mode है 4500 nits की इसकी peak brightness है numbers बगएरा अगर side में हटा हूँ तो भाई ये एक बहुत ही उमदा बहुत ही बढ़िया quality की display है ये proper 120 Hz AMOLED का मज़ा देती है और इसका जो smoothness है वो भी बहुत ही तता amazing है इसका जो touch and response rate है वो भी बहुत अच्छा है and brightness भाई, 1600 nits की outdoor में खाली high brightness mode है जो HDR होता है 4500 बड़ा number आपको लग रहा है लेकिन ऐसा नहीं है भाई, तो वो सिर्फ HDR में certain pixels सिर्फ 4500 nits सक जाते हैं लेकिन overall brightness is sufficient आपको कहीं पर भी brightness की कम ही महसूस नहींगी which is very very nice, LTPO की technology कब काम आती है, वो आपके battery saving में काम आती है, उसके बारे में मैं बात करूँ है बैटरी आले section में, इसका display की बात करूँ तो भाई, इसके colors जो है, इसका saturation जो है, वो incredible है आप इसके अंदर movie देखोगे, TV series देखोगे मैं बहुत जादा movies, TV series, YouTube shows बगरा देखता हूँ मिरेको बहुत मजा आया इसके अंदर media consume करने में it is a fantastic display, भाई, you will love this display मजा आ गया मेरेको, मतलब कितनी भी तारीफ करूँ कम भाई, इसा display है अब जब ये phone मैं use कर रहा हूँ, तो मेरेको एक point समझ में आ रहा है कि बाकी सारे flagship phones क्यों flat displays की तरफ move कर रहा है और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जुनको flat displays क्यों पसंद आ रहा है भाई उसका reason बहुत बड़ा है, हाला कि दिखने में यह बहुत खूबसूरत लगता है front side से बट practicality की जहां बात आती है, अगर मैं ऐसे ही सामने रखू, तो आपको इधर दिख रहा होगा देखो यह light का reflection के वेसे ना भाई, content watching के time पे कोई भी चीज़ तो हलका-फलका light का bleed यहां पर इधर पर देखो, light का reflection पड़ता है, इसके curves पर बहुत light का reflection पड़ता है, इस चीज़ के वेसे थोड़ा सा दिखका थोता, दूसरी चीज़ यह है कि यह अगर गिरेगा, तो यह थोड़ा सा जादा कमजोर होता है, तो यह चोटी-चोटी कमिया है, जो मुझे ऐसा लगता है कि इसके वाज़े से display की तरफ, लोग move हो रहे हैं, जादा practicality जादा matter करती है, बाकि यह display बहुत ही जादा हुंता है, बहुत मज़़ार लगा, and एक चीज़ और, इसके अंदर echo a touch की technology जाती है, I don't know, दूसरे brands है, मतब IQ ने इंप्लिमेंट किया, इस ने इंप्लिमेंट किया, दूसरे brands है, यह चीज़ क्यों ने इंप्लिमेंट करी भाई, अगर phone के display पे पानी गिरा है, थोड़ा बहुत छीटे गिरा है पानी के, उसकी बावजूद भी display बहुत जादा काम करता है, अच्छे जादा feel नहीं होगी, जो भी कोई भी app वगर आप उपन करते हो, तो बहुत ही fast तरीके से यह उपन करता है, एकदम मज़ेदार है, देखे हो, कहीं से आपको यह, लोना इसका feel तो कहीं से देने वाला नहीं है, UFS 3.1 का store है, हाला के इन लोग ने बहुत बड़ा blender कर दिया था बीच अब आपको मिल लेगा, बट जो भी है, यह बहुत जादा misleading है, बहुत गलत बात है, मैं इस चीज को बहुत जादा मतलब गलत मानता हूँ, बट उनका कहना यह है, OnePlus वालों का, उनका justification यह है, कि वो लोग से गलती सहता हो गया, वो जान बुचके नहीं कर रहे थे, UFS 4.0 उन कहीं पे भी जादा jitters, lags, यह सब बहुत ही नहा के बराबर notice होंगे, which is awesome, इसके साथ मैं S24 Ultra यूस कर रहा हूँ, वो यह side by side चलाता हूँ, मैं हमेशा, उसके बावजूद भी मेरे को इसके अंदर कहीं पे भी ऐसा feel नहीं हुआ, कि यह phone slow है किसी भी मामले के अंदर, जो आप एक नंबर की gaming कर साथ, इसके अंदर आप ग्रीजी लेवल की gaming कर सकते हो, बहुत ही amazing gaming आप इसके अंदर कर सकते हो, तो मेरे को ज्यादा प्रबलम नहीं, लेकिन आपको सिर्फ gaming करना है, वो मकसाद से फोन ले रहो, तो आपको 25,000 में Poco X6 Pro जैसे फोन, इवन इससे कम आपको ये iqo Neo 9 Pro जैसे फोन देखने हो को मिल जाएंगे, जो इससे ज़्यादा बेटर gaming करवानी के capability रखते है, पोको X6 Pro नहीं, लेकिन ये तो definitely करवा सकते है, लेकिन इसकी gaming भी किसी वामिले में बुरी नहीं, आप बहुत अच्छे लेवल की gaming कर सकते हो, which is very nice, gaming भी अच जादा में को देखने हो मिले, compared to this phone, अलग कि ऐसा हो सकता है कि वो optimization की बात है, ये phone जादा optimize है, compared to that one, लेकिन फिर भी, जो मैंने notice किया हो, मैं आपको बतार हो, बहुत जादा smooth है, मेरे को बहुत ही तगना लगा, अगर मैं समझो YouTube खोलता हूँ, and जैसे मैंने कोई भी video चला आते, which is very very incredible for this phone, for this price range, especially, क्योंकि मैं ऐसा सिर्फ iPhone, and Samsung के S24 Ultra के अंदर, इतना smoothness, इतना fast देखा हूँ, जो इस phone न अचीव कहा है, मुझे personally काफी परसंदा है, इसका 12 भी है, उससे में ये चीव करी है, लेकिन, फिर भी, उसके अंदर काफी bugs मैंने notice करा, तो जो उसके कोई दिक्कत नहीं है, इनका जो software भी है, इस बार अच्छा है, software कोई ज़्यादा problematic नहीं है, काफी सारे customization के यहां पर features आपको देखने को मिल जाता है, wallpapers है, styles है, जैसे आप देख रहे हो हर एक चीज, ये fingerprint का animation, हर चीज कस्टमाइज कर सकते हो, which is very nice, अच्छा है, optimized भी है Samsung का wallet है, या फिर Apple का wallet तो इंडिया में काम ही नहीं करता, तो इसके बारे में क्या ही बात करें, लेकिन वैसे type के extra benefit वाले feature ना, इसके इंदर नहीं है, लेकिन बहुत सारी बहुत अच्छे-चे features हैं इसके ज़्यादा से इंचल नहीं है, काफी अच्छा software आपको मजाएगा बाकि बात करूँ, cameras की, तो यहाँ पर मैं बोलूँगा, इन लोग ने बड़ा ही average काम कर रहा है, लास्ट यर वाला MX 890 sensor chip का है, पचास megapixel का अच्छा sensor है, कोई जाता problem नहीं है, 8 megapixel का ultra video और 2 megapixel का macro camera दिखने को मिल जाता है, front में 16 megapixel की selfie shooter थे, बाकि जो तना मैंने test करा है, इसका camera जो है, बड़ा ही average है, मैं ऐसा खराब नहीं बोल रहा हूँ, यह price range के साफ से, but average मैं बोल रहा हूँ, ओके हो कि आपका काम चल देगा, आपको ज्यादा दिक्कत नहीं है, जैसे अब मैंने यह monitor की photo खीची है, सारे update वगर आने के बाद बता रहा हूँ, तो अच्छ वीडियो ग्राफी तो ठीक है, वीडियो ग्राफी में बहुत जागे पर, अभी इसके अंदर improvement के दर रहते है, hopefully Ventress इसको improve करे, लेकिन overall अगर बात करो, तो camera बस average ही है, आपका काम चल जाएगा, आपको बहुत अच्छा camera phone चीह है, तो आपके पास इससे जाधा better options available है, market के जो आप देख सकते हैं, आगी camera के बाद battery life ही तरफ बढ़ू, तो भाई, I can definitely say, this is one of the best phone in terms of battery life, भाई, 5500 एमेज की बैटरी और 100 वाट का charger आता है, box के अंदर ही आता है, वो चीज़ में बहुत ही बढ़िया लगती है, आज के जमाने में सब flagship होते जा रहे हैं, बिना charger का box यहाँ पर आपको inbox मिल जाता है, यह चीज़ बहुत बढ़िया है, दूसरी चीज़ बहुत फास्ट फोन को चार्ज कर देता है, वो चार्ज़ भी बहुत बढ़िया है, हला कि बहुत जाथा फास्ट चार्जिंग का एक disadvantage भी होता है, कि बहुत जल्दी जो battery होती है, लेकिन overall बहुत जाथा fast charging है, 5000 mAh की बैटरी है, वो चुमिशोरी battery life देती है, देखो 8 hour 42 minutes, 9 hour 16 minutes, 8 hour 30 minutes, 8.5-9.9 घंटे का screen on time यह phone निकाला है बाई, incredible है, यहाँ पर जो LTPO 4 generation वाली LCD है, I mean यह जो screen है, यह बहुत जाथा कामा आती है, LCD है, of course, AMOLED है बाई, comment पर मता जाना यह चीज हैं, बहुत ही amazing quality के, तो आपको sound quality में बिलकुल दिक्कत नहीं आएगी, अगर मैं आपको यहाँ पर सुना दूँ, proper bass ही sound, अच्छा flagship जैसा feel देता है, मस्त लगा sound quality, stereo speakers, of course, यह चीज़ बढ़िया है, और उसके बाद में भाई, इसका जो haptic motor है, वो भी काफी अच्छा है, flagship जैसा है, तो मस्त फील आता है, जादा दिक्कत है नहीं यहाँ पर, और इसके अंदर IR blaster भी आपको दिखने को मल जाता है, जो काफी जादा useful है, और NFC का भी support है, तो Google Pay के अंदर मैं tap and pay वाला feature use कर सकता हूँ, यह चीज़ में में काफी अच्छी लगती है, NFC होना चाहि VOLT बगएरा मस्त है कोई दिक्कत नहीं है, 5G भी बहुत अच्छा चलता है, तो basically networker में कोई दिक्कत नहीं आती है, जो इनका earpcs का sound भी बहुत अच्छा है, जो mic का pickup है भी बहुत अच्छा है, तो basically आपको call quality बहुत अच्छी मिलेगी, and मैंने यहाँ पर Odiler दाल के रख ल भी है, ऐसा बिल्कुल fail वगारा होने वाला मेरे को यहाँ पर हिसाब किताब नहीं मिला, जो face unlock है भाई वो तो OnePlus का आपको बता ही है, आज के जमाने में यह सब चीजों में जदा दिक्कत नहीं है, plus सबसे important और सबसे अच्छी चीज यह है, कि भाई इस बार इन लोग नहीं कि automatically जैसे यहाँ पर क्या होता है, जैसे display जो है ना, पहले ऐसा होता था कि भाई, जो बहुत सारा application है, इवन दो 120Hz का support है, फिर भी वो 90Hz पर चलता था है, 60Hz पर चलता था, लेकिन उस बार इन लोग ने option दे दिया, apps freshet, तो यहाँ पर जो gallery बगएरा ना, यह by default 60Hz पर रहता और जो यह accent color है, यह मैंने पूरा blue color रखा है, जैसे आप देखे हो, तो इकल के परसो आचानक में ऐसा हो आना, कि accent color पूरा reset हो गया, अजीब सा color आ गया था, यह वाला color आ गया था, तो दो को दिखा तो, colors में जाके, यह trendy वाला color अपने आप choose हो गया था, पता नहीं कैसे ह हुआ, यह मेरे को समझ में नहीं आया, और दूसरा, वो जो gallery वगयरा है, वो अपने आप 60 Hz पे चले गया था, तो यह चीज़ भी मेरे को बड़ा ही weird लगा, कि भाया, ऐसा कैसे हो रहा है, तो यह एक बहुत बड़ा bug notice, और उसी वक्त में, मतलब यह ऐसा जब अचानक से reset ह और फोन उस्टाइं पे बहुत ज़्यादा गरब भी हो गया था, पता नहीं क्या हो अचानक से, कि बात छोटे मूटे minor bugs था है, और कोई major तो मेरे को यहाँ पर deal breaker इसके अंदर नहीं लगा, overall अगर बात करूँ तो यह price में देखो, इस से थोड़े कम price में आपको Iconio 9 Pro यह बहुत ही incredible phone है, overall अगर इस phone की बात करूँ isolation में, भाई यह क्या ही must phone बनाया है OnePlus, and 40,000 के नीचे मैं आख बन करके recommend कर सकता हूँ, it is even better than OnePlus 12, मैं यह clearly बोल सकता हूँ, because इसके अंदर bugs बगरा मैं को काफी कम मिले compared to that one, और एक चीज़ और बता दू भाई, मैंने खुद के बैता है यह phone, बिल्कुल भी sponsored बगारा नहीं है, जो बात है एकदम clear है यह phone है, दमदार, आप बिंदास खरीच सकते हो, कोई tension लेने की ज़रुवत नहीं है, 40,000 के नीचे मैं आग बन करके score recommend कर सकता हूँ, इतना सामवाट लोगा है, कोई tension नहीं है, so yeah, इतना ही था, इस video I hope आपको वडियो अच्छे लगी होगी, अगर अच्छे लगी होगी तो बाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, and thank you so much for watching this video guys, bye bye